दोस्तों, ये Mary Shelley की Novel Frankenstein का पार्ट टू है, जिसका पार्ट फ़र्स्ट मैं डिस्कस कर चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। अभी हम पार्ट टू डिस्कस करेंगे, बड़ी कमाल की Novel है, मैंने आपको पहले ही बता दिया। शुरू करते हैं।
तो हमारी कहानी के नैरेटर को एक आदमी मिला है जो घायल हालत में था, जिसको रेस्क्यू किया है उन्होंने। उस आदमी का नाम था विक्टर Frankenstein, जो नेपल्स में पैदा हुआ, जिनेवा में बड़ा हुआ और अभी ये फ़िलहाल अपनी कहानी सुना रहा है। ये शुरुआत करता है अपने पेरेंट्स की शादी से। इसकी पेरेंट्स की शादी का भी एक किस्सा है जो इतना ज़रूरी नहीं है, तो उसको स्किप करते हुए चलते हैं। ये बोलता है कि मैं पैदा हुआ, जब पाँच साल का हुआ तो मेरी माँ ने एक ब्यूटीफुल गोरी सी लड़की एलिजाबेथ को गोद ले लिया। एलिजाबेथ अनाथ लड़की थी जिसको मेरी माँ ने गोद ले लिया। मेरी पूरी फैमिली, Frankenstein फैमिली, उस लड़की से प्यार करती थी। मेरे लिए एलिजाबेथ एक बहन से बहुत ज़्यादा बन चुकी थी। मैं उसे बहन नहीं मानता था, मैं उसे कज़न बोलना ही पसंद करता था और वो भी मुझे अपना कज़न मानना ही पसंद करती थी। तो बचपन तो मेरा एक बहुत ही अच्छा और परफेक्ट गुजरा। एलिजाबेथ के साथ मैं पोएट्री पढ़ता था, नेचर की हिडन लॉज को समझने की कोशिशें करता था। एलिजाबेथ के अलावा मेरा एक और दोस्त था, बहुत ही करीबी दोस्त हेनरी, मेरा पढ़ा लिखा स्कूल में बहुत होशियार लड़का था और मेरी तरह उसका भी एक सपना था कि हिस्ट्री में अपना नाम दर्ज करवा के जाए। अब जैसे जैसे मैं बड़ा हो रहा था, मेरा नेचुरल फिलोसॉफी की तरफ इंटरेस्ट जो था वो पागलपन बनता जा रहा था। जितने भी थिंकर्स थे इस फील्ड में मैंने सब पढ़ डाले, सब के सब, जितना पढ़ सकता था। एक दिन मैंने देखा कि एक पेड़ पर बिजली गिरी। उसे देखकर मेरे दिमाग में ये बात आई। अब नेचुरल फिलोसॉफी में पढ़ रहा था तो मेरे दिमाग में एक बात आई कि अभी अभी ये बिजली गिरी इस पेड़ पर, तो साइंस के ये जो लॉ होते हैं ये बियॉन्ड इमेजिनेशन, इंसान की सोच से बहुत परे। मतलब साइंस में कुछ भी हो सकता है, जो इंसान सोच नहीं सकता वो सब हो सकता है। जब साइंस में इतना कुछ है तो मैं नेचुरल फिलोसॉफी क्यों पढ़ रहा हूँ? मतलब एक डाउट पैदा हो गया मन में। फिर दिमाग में आया कि मुझे फैक्ट बेस्ड स्टडीज़ करनी चाहिए, जैसे मैथमेटिक्स। फिर जब मैं सत्रह साल का हुआ तो ज़िंदगी में एक हादसा हो गया। हादसा भी बड़ा ख़तरनाक था। एलिजाबेथ को एक टाइप का बुखार हो गया, जो बुखार मेरी माँ को पास हुआ और मेरी माँ उस बुखार में गुजर गई। जाती जाती वो कहती गई, उनकी एक आखिरी इच्छा थी कि मेरी एलिजाबेथ से शादी हो जाए, लेकिन अभी भी उनकी डेथ का, मेरी माँ की डेथ का इतना शौक था। मैंने फैसला किया कि मैं एलिजाबेथ, हेनरी, अपने फादर सबको छोड़कर कहीं दूर चला जाऊंगा स्टडी करने के लिए, जर्मनी। और मैं चला गया। वहाँ जाने के बाद मेरी मुलाकात हुई फिलोसफी के एक टीचर से, एक प्रोफेसर से। वो बोले कि अभी तक तुमने जो भी स्टडी की है सब कुछ कंप्लीट वेस्ट ऑफ टाइम था। फिर दूसरे प्रोफेसर से मुलाकात हुई, वाल्डमैन। वो केमिस्ट्री के प्रोफेसर थे। उन्होंने एक लेक्चर दिया पावर पर, और साइंस में सक्सेसफुल भी थे वो, अवार्ड मिले थे उनको। तो मैं इंस्पायर हुआ और मैंने अपनी सारी बात उनको बताई कि अभी अभी मेरी मदर की डेथ हुई है, मेरा एक प्लान है कि क्या हम मरे हुए ऑब्जेक्ट्स को ज़िंदा कर सकते हैं। मतलब ऐसा कुछ करने का मेरा प्लान है, ऐसा कुछ करने की मैं सोच रहा हूँ कि ऑब्जेक्ट्स में हम जान डाल सकें।
प्रोफेसर वर्ल्डमैन ने मेरा मजाक नहीं बनाया, बल्कि वो इंस्पायर हुए और मेरे प्लान को सपोर्ट करने के लिए राज़ी भी हो गए। और फिर मैंने अपने काम में ऐसा खुद को झोंका, मैं अपने काम में ऐसा खो गया कि किसी चीज़ का होश नहीं रहा। दो साल तक नेचुरल फिलोसफी को इस तरह से खंगाला कि बाकी सब इग्नोर कर दिया, यहाँ तक कि फैमिली, फ्रेंड्स, एलिजाबेथ भी। दो साल तक होश ही नहीं था कि कहाँ हूँ, क्यों हूँ। और फिर सडनली एक दिन, दो साल बाद अचानक मुझे ज़िंदगी का सीक्रेट पता चला कि ये ज़िंदगी आखिर मिलती कैसे है, इंसान ज़िंदा कैसे है। और फिर मैंने फैसला किया कि एक ज़िंदा आदमियों की मैं एक पूरी कम्युनिटी, एक जात बना दूंगा। और कुछ महीने तक मैंने उस क्रीचर को बनाने के लिए सबसे पहले एक सैंपल के लिए क्रीचर बनाने की कोशिशें की। उस क्रीचर को बनाने के लिए काफ़ी टाइम खर्च कर दिया। अकेला काम करता रहता था अपने अपार्टमेंट में एक एनिमेटिंग बॉडी बनाने के लिए, चलती फिरती जीता जागता शरीर बनाने के लिए, ऑब्जेक्ट्स को ज़िंदा करने के लिए। क्योंकि कहीं ना कहीं मेरी इच्छा थी, मैं चाहता था कि अगर मैंने ऐसा कुछ बना लिया तो वो पूरी रेस, पूरी कम्युनिटी मुझे अपने भगवान की तरह पूजेगी। जैसे आज इंसान अपने बनाने वाले भगवान को पूजते हैं, कुछ टाइम बाद मुझे भी ऐसे पूजा जाएगा। कहीं ना कहीं मेरे दिमाग में ये था। और महीनों की मेहनत के बाद आखिर मैंने एक ज़िंदा क्रीचर बना लिया। सक्सेसफुल रहा मैं एक ज़िंदा क्रीचर बनाने में। लेकिन जैसे ही वो क्रीचर ज़िंदा हुआ, मुझे उससे डर सा लगा। उसको बनाने के बाद मैंने पहली बात क्या सोची, ये क्या बन गया, ये तो मॉन्स्टर बन गया। अब इसके बाद क्या होता है विक्टर Frankenstein के साथ में, देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में।